काला चोर काला चोर काला चोर यानि के अलादीन इसकी इतनी हिम्मत की हमारे सामने चलाया सुल्तान यास्मीन इसे गिरफदार करो काले चोर को गिरफदार करो हम जानते हैं आप सभी के दिलों में कई सवाल और हम आपके एक एक सवाल का खुच जवाब देंगे सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि काले चोर यानि अलादीन के साथ ये उमर दरा शक्स कौन है? ये मुच्छ ये ये मुच्छ है ये मुच्छ है ये मुच्छ है मुच्छ इंसानियत अच्छा है और हमारे बगदाद का सबसे बड़ा दुश्मन है इसे आपने कभी देखा नहीं लेकिन इसकी कर्टूतों की कीमत बगदाद के बच्चे बच्चे ने चुकाई इसने अब सबी से आपकी तरक्की, खुशाली और आपके बाच्छा सलामत को चीना है बाच्छा सलामत को चीना है अमसे आपके बच्चे बच्चे अपने साथ किसी दूद के दुलेद को तो लाएगा नहीं और इनो कोई कमभगप चोर इसी के जैसा होगा बेगम मुझे तो लगता है ये चालाक लड़का अपनी गल्तियों का ठीकरा इस बुढ़ना चाता है ताकि ये बच्चा और इसको बेचारे को भसा दे सच कहने का वक्त आगे आई सुपान का मुझे को अच्ची के अच्ची को बेचान कामश हाँ जूट पे नकाब होगा. इनसाफ होगा और सब के सामने होगा. करता नहीं अलादीम किस पुठ्धे को पकड़ के लिया है? हम्... उसी रहाला कहा है? वो मुझे क्या पता? करते हुआ झालादी जे नहीन होगा इनसाफित में और सभी कंशच मängen पाँ मत्री रही को झालादी यालादी Bowl R मैं उसक arqu को अ यालादी किस्क ठ fij 기대 nation फदोन इंडून झाल कर सान निए थान ईठाब रस्ते हाई निए इजा थान झाल वाजिर एला? जिसे आप सब अपना वजीर आला मानते थे, वो इस मुल्क का गद्दार, आप सभी का दुश्मन, हमारे मरहूम अभु का, कातल है। इतने बर्सों से, बगदार का इतना बड़ा दुश्मन, अराम से महल में बैठ हुआ था, आप सब का रहनुमा होने का नाटक कर रहा था, हम सब के यकीन के साथ खेर रहा था, तेकिन आच, अज इसका खेल कहतम होता है। इसने अपनी लानच के लिए हम सभी का फाइदा उठाया, और आज इसके तमाम जूटों से, बढ़ता उठका है। जानते हैं आप सब हैरान है। लिकिन आप सब ने आज तक हमारा साथ दिया है। और आज भी हमारा साथ दीजिए। हम आप सबसे गुजारिश करते हैं कि एक बार हमारी बात सुन लीजे। फिर आप सब को जो फैसला लेना होगा अप ले सकते हैं। अज तक आप सब को जफर ने अंधेरे में रखा हुआ था। लेकिन सच यह है कि अब्बू के कतल में अनादीन का कोई हाथ नहीं था। जफर ने उस पर जूटा इसाम दगाया था। और अनादीन के अब्बू तू भी गदार नहीं थे। उन्हें फसाने वाला यह शैतान है। अब्बू तूटा बनाने वाला और फिर तूटे से गुलाब के पूल में तब्दील करने वाला भी यही शैतान है। परफीला तूफान पानी का काला हो जाना जिंदा मुर्दे सब इसी की वज़र से हुआ है। परफीला जिंदा मुर्दे सब्सक्राइब। अलादीन की नहीं। सुल्ताना गुस्ता की माफ। छोटा मूँ बड़ी बात। दरसल आप ही ने पहले कहा था के अलादीन कातिल है। उसी ने बाद्शा सलामक का ककल किया है। जो कुछ हो रहा है उसके वज़े से हो रहा है। वो काला चोर है। अब आप ही कह रही हैं कि ये सब वजीर... मेरा मतलब है... जफर मिया कातिल है। ये सब जो हो रहा है... उसकी जड़... ये अलादीन और उसकी अम्मी है। ये अलादीन के पास है। ये अलादीन के पास है। जादू किसके पास है। जादू किसके पास है। तो कि नेदार कौन हुआ! अलादीन! पीच में दखल अंदाजी के लिए माफी चाहते हैं तुम सुल्ताना की बात इस्दत करते हैं तरसल हमारी ये हिम्मत नहीं के हम अपनी सुल्ताना की बात को काटें लेकिन बात जरूरी है और हम बेगुना हैं और अगर कोई ये बात साबिक कर दे के हमने कोई भी गुना किया है या हमारी क्या गल्ती है तो हम तो हम अपनी सुल्ताना के दीवी कोई भी सजा मुझी जूर कर लेंगा हाँ हाँ बेशब बिल्कुल सबूत सबूत सुल्ताना सुल्ताना अभी दिखते हैं और आप कहां से लाएंगी सबूत आज तक आप सब लोगोंने जो भी सुना है अपने वजीर अला की जुबान से सुना लेकिन आज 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 आप हमारी जुबान से सुनेंगे और सिर्फ और सिर्फ सच सुनेंगे जुनेट जी जुनेट यानी के शेक जीनुब और उसके साथ जहर निसाथ वजीर आला की बहन यानी कुलू सही कह रहा था अलादीन को छिराग और जिन रोनों मिल गए है अब अब वजीर आला का क्या होगा औरे बेगम कितने दिन से तुम से गह रहा था वजीर का साथ छोड़ दो सुल्ताना की खास बन जाओ लेकिन तुमने तो अपने कानों में तेल डाल रखा था अब रूने से क्या होगा कान को जुप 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 आप सब सोच रहे होंगे कि ये कौन है ये जफर की बेहन है जो नाम से भी जहर है और काम से भी सिपाहियों शायद आप लोगों को लग रहा होगा कि आलादीन हम सब के लिए खत्रा बन सकता है क्योंकि उसके पास जिननाद है है तो लेकिन ऐसा नहीं है जिस तरह हर इंसान बुरा नहीं होता उस तरह उस तरह हर जिननाद बुरा नहीं होता अका क्या आपको लगता ऐसा करना सही होगा ऐसा करना ही सही होगा चाचा क्या आपको लगता आपको लगता क्या आपको लगता क्या आपको लगता क्या आपको लगता तुम्हेंने का था ना की सच कहने कर वगता क्या है है याण यह है अलादीन के तीन जिन अलादीन कचीन क्या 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 विस्ताखी माव सुटाना आवाम इनकी असलियत से तो वाकिफ है अब इसके अलावा अगर कोई शुबूत या कुछ बात बतानी हो तो फिर… नाजनीन बेगम बार बार बीच में बोलके हमारा और इन सब का वक्त बरबाद मत कीजे। एक बार हमारी बात सुन लीजे और उसके बाद आपको जो भी कहना है हमारी आखों में देखकर कहिएगा नजरे चुरा कर नहीं आप सब इने जफर के भाई जुनेद के नाम से जानते हैं लेकिन सच तो यह है कि यह नाहीं जफर के भाई है और नाहीं इनका नाम जुनेद है और यह बात हम काफी वक्त से जानते थे और नाहीं या अल्ला यह क्या बला है या अल्ला यह क्या बला है अल्ला यह वह व्ट कि भिजांग भूबें यर ञे जी कि जीजां कि जा टाते हो पूल खैया है हुर की कि जी एा हुरण हो कि भी dish videos लिए एा हुर एा है अच्छे, सच्छे और हमारे साथ ही है कसम सोने के अशर्फियों की सच्छे और अच्छे ये नामुम्किन नाजनीन को पूरा यकी है कि इन में से किसी ने सुल्ताना पे जादू टोना कर दिया बस कीजी अब तो बस कीजी अम्मी कोई भी नहीं आपके साथ नहीं ये लोग नाहीं आपके खुद का बेटा अब तो जहर घॉनला बंद कीजीए नहीं आपके खुद कीजीए नहीं आपके साथ हम आपके सुल्ताना जरूर लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि आप अपनी आखी बंद करकर हम पे युकीन करें इसलिए हम जो कह रहे हैं उसका सबूत भी हम आपको दिखाना चाहेंगे शेक जीनु आज कोई राज दें तब को सच दिखा दे मेरे भरी जो हुक्म मेरे आका सब्सक्राव जो कोई थार लेकिन आपको बेहां मेरे जीनु आपको देग एकिन हम आपको कि आख दिखा दोके। झाल झाल